नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Zady 500 टैबलेट के बारे में। दोस्तों Zady 500 टैबलेट को डॉक्टर के द्वारा कौन कौन सी बीमारी में दिया जाता है, इसके इस्तेमाल करने का क्या सही तरीका है, कौन कौन से ingredient Zady 500 tablet के अंदर इस्तेमाल किए गए हैं, इसके इस्तेमाल करने से कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं और कितनी मात्रा में Zady 500 टैबलेट को डॉक्टर के द्वारा इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों Zady 500 टैबलेट की बात करें तो इसको मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। इंग्रेडिएंट की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर Azithromycin 500 hundred M G Indian pharmacopoeia के अकॉर्डिंग इस टैबलेट के अंदर इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों यह एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है और इसके प्राइस की बात करें दोस्तों एक सौ ग्यारह रुपये में ये पाँच टैबलेट का पूरा एक स्ट्रिप आता है। दोस्तों इस टैबलेट को मेनली जो इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है डॉक्टर के द्वारा, दोस्तों यदि किसी के नाक, कान, गले या मुंह में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा इसको दिया जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों यदि आपके ब्रोंकाइटिस हो जाता है, ब्रोंकाइटिस में बहुत अच्छा काम करती है। यदि आपके कान में किसी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है या सूजन आ जाता है या आपके कान से पस निकलता है तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। उसके साथ साथ ये टैबलेट दोस्तों टाइफाइड में भी बहुत अच्छा काम करती है। यदि किसी को टाइफाइड बुखार रहता है तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में भी इस टैबलेट को दिया जाता है। दोस्तों यदि किसी को सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों यूरिन इन्फेक्शन में भी इस टैबलेट को दिया जाता है। यदि किसी के यूरिन में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको क्योर करने करने के लिए भी डॉक्टर के द्वारा इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों निमोनिया, यदि किसी को निमोनिया हो जाती है ऐसी कंडीशन में भी दिया जाता है। यदि किसी को लंग्स इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको क्योर करने के लिए भी डॉक्टर के द्वारा इसको दिया जाता है। दोस्तों इसकी डोजेस की बात करें तो डॉक्टर के द्वारा एक एडल्ट व्यक्ति को सुबह शाम एक एक टैबलेट इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो इसके इस्तेमाल करने से वॉमिटिंग हो सकती है, पेट में गैस हो सकती है, सिर दर्द हो सकता है, पेट में कब्ज हो सकती है। इसके कॉमन से साइड इफेक्ट हैं जो किसी किसी पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं। अगर आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो अपने डॉक्टर के एडवाइस पर ही करें, खुद से इस टैबलेट का बिल्कुल इस्तेमाल न करें। दोस्तों दवाई से जुड़ी छोटी मगर महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।